नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़। स्पेन की सरकार द्वारा अपने देश में एक व्यापक सर्वे करवाया गया और इसमें हमें यह पता चला है कि herd immunity का जो मॉडल है, कई देश जिसे अपनाना चाहते थे, वो कारगर सिद्ध नहीं होगा। तो इस स्टडी में एग्जैक्टली क्या जांचा गया, किस तरह से ये स्टडी हुई और herd immunity क्या होता है, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक StudyIQ Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना करें। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मुझे फॉलो कर सकते हैं इन आईडीज पर। मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होंगे। StudyIQ स्मार्ट कोर्स लेकर आया है उन लोगों के लिए जो आईएएस exam की तैयारी करना चाहते हैं। तो आपको अपने मोबाइल फोन पर StudyIQ app को डाउनलोड करना है और इसी ऐप पर आपको ये कोर्स मिलेगा। इस कोर्स में केवल एक वीडियो लेक्चर नहीं है, उसके अलावा कई फीचर्स हैं जो इसे एक स्मार्ट और इंटरैक्टिव कोर्स बनाते हैं। तो इन फीचर्स को देखिए StudyIQ app पर, और ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है, उसको भी आप अवेल कर सकते हैं। स्पेन की सरकार ने एक सीरो एपिडेमियोलॉजिकल सर्वे कराया अपने देश में और इसके रिजल्ट पब्लिश किए गए हैं लैंसेट मेडिकल जर्नल में। 6 जुलाई को यह पब्लिश किया गया था। और लैंसेट याद रखिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित मेडिकल जर्नल्स में से एक है। It is also one of the oldest. तो ये स्टडी हमें बताती है कि herd immunity, जो कई देश की सरकारें सोच रही थी कि ये एक तरीका है जिससे हम कोरोना वायरस को कंट्रोल कर लेंगे, ये कारगर सिद्ध नहीं होने वाला है। स्पेन की स्टडी का महत्व इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि स्पेन वो देश है जहां पर दुनिया का one of the most severe outbreaks देखा गया। यानी कि अगर आप आबादी के अनुसार देखेंगे तो स्पेन में बहुत ज्यादा केसेस थे। जैसे कि स्पेन की आबादी केवल 4 करोड़ 65 लाख है और वहां पर केस कितने हो चुके हैं, कल तक के केस थे ऑलमोस्ट 3 लाख और डेथ्स हो चुकी हैं 28,000। आप इसे अगर भारत से कंपेयर करें तो ये बहुत ही ज्यादा है। भारत में स्पेन के बराबर शायद उड़ीसा की आबादी होगी। I think Orissa is 4 crore 15 lakh something. तो अगर आप कंपेयर करें तो भारत का ये केवल एक राज्य के बराबर है, लेकिन केसेस देखिए कितने ज्यादा हैं। और स्पेन में जो पीक था, जब डेली साढ़े सात आठ हजार केसेस आया करते थे, वो समय था मार्च का आखिरी हफ्ता और अप्रैल का फर्स्ट वीक। उसके बाद वहां पर डेली केसेस थोड़े से कम हो गए हैं, अब तो केवल 200 या 300 केसेस आते हैं डेली। लेकिन ये पीक जो है उन्होंने अपना मार्च अप्रैल में देखा, तब वहां पर स्थिति काफी खराब थी। और अगर आप डेथ भी देखेंगे तो हर रोज लगभग 700 या 800 डेथ हो रही थी मार्च के लास्ट वीक और अप्रैल फर्स्ट वीक में। अब आते हैं इस स्टडी पर। तो ये करवाई गई थी स्पेन की सरकार के द्वारा और यहां पर सीरो एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी से हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि सीरम को टेस्ट किया गया, यानी कि ब्लड के कंपोनेंट को टेस्ट किया गया, एंटीबॉडीज की जांच करी गई। तो अगर कोई व्यक्ति कोरोना के द्वारा इंफेक्टेड रहा है तो उसके अंदर इम्यून रिस्पॉन्स आता है, एंटीबॉडीज डेवलप होती हैं, तो उसी एंटीबॉडी को जांच किया गया, इसीलिए इसे सीरो एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी कहा गया है। तो जब इसकी रिपोर्ट आई तो यह देखा गया कि जितने लोगों को टेस्ट किया गया, लगभग 70,000 लोग थे जिनकी जांच करी गई, उनमें यह पाया गया केवल 5.2% लोग ऐसे थे जिनके अंदर कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी डेवलप हो चुकी थी। यह आंकड़ा थोड़ा आश्चर्यचकित करने वाला है क्योंकि स्पेन की सरकार और इटली की सरकार को भी यह लगा था कि हमारे यहां पर इतने सारे केसेस आ चुके हैं और ज्यादातर केस तो एसिम्टोमेटिक होते हैं, तो कई लोग एंटीबॉडीज डेवलप कर चुके होंगे कोरोना वायरस के खिलाफ, और वो हमें इस सीरोलॉजिकल स्टडी में मालूम चल जाएगा। तो मे बी 20-30% लोग एक्सपोज्ड होंगे या फिर सीरम में दिखाएंगे एंटीबॉडीज, लेकिन असल में क्या था आंकड़ा 5.2%। और इसमें भी जो बच्चे हैं उनमें तो ये आंकड़ा 3.4% कुछ आया है, तो बच्चों में तो और भी कम है, बिलो 18। तो कुल मिलाकर स्पेन की ज्यादातर आबादी सीरो नेगेटिव है, यानी कि उनमें कोरोना वायरस के खिलाफ कोई भी एंटीबॉडीज या नेचुरल इम्यून रिस्पॉन्स नहीं है। और एक और चिंताजनक बात यह थी कि जो स्पेन के कोस्टल एरियाज हैं वहां पर तो ये परसेंटेज और भी कम है। आप देख सकते हैं ज्यादातर कोस्टल एरियाज बिल्कुल लाइट ब्लू कलर में है और ये जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहां पर फिर भी ये आंकड़ा 10% से ऊपर है। लेकिन जो ज्यादातर बड़े-बड़े टूरिस्ट स्पॉट हैं स्पेन के वो सारे इसी कोस्टल एरिया में हैं। तो अब ये स्पेन के लिए चिंता की बात है, क्योंकि अगर वो अपनी इकोनॉमी को ओपन अप करना चाहते हैं, टूरिज्म को फिर से चालू करना चाहते हैं, तो फिर ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। अभी तक ज्यादातर लोग सीरो नेगेटिव हैं। अब बात करते हैं herd immunity की। हर्ड का मतलब होता है झुंड, जैसे बकरी और भेड़ का झुंड होता है, गायों का झुंड होता है, तो ये कॉन्सेप्ट वहीं से लिया गया है। ऐसा देखा जाता था कि जैसे अगर किसी हर्ड में या किसी भेड़ों भेड़ बकरी के झुंड में अगर ज्यादातर बकरियां बीमार एक बार हो चुकी हैं, 60-70% बीमार हो चुकी हैं, तो बाकी की 20-30% कभी बीमार नहीं होती थी। तो ये उसी प्रकार का कुछ कॉन्सेप्ट है। herd immunity ये कहता है कि अगर एक पॉपुलेशन में ज्यादातर लोग 70 टू 90% लोग अगर ऑलरेडी बीमारी के द्वारा इन्फेक्ट हो चुके हैं तो बाकी लोग उससे इन्फेक्ट नहीं होंगे, उनका ऑटोमेटिकली बचाव हो जाएगा। और पहले के जमाने में जब एंटीबायोटिक्स नहीं थी, वैक्सीन्स नहीं थी, तो यही एक बीमारी का नेचुरल प्रोग्रेशन हुआ करता था। प्लेग में यही हुआ था फोर्टीन सेंचुरी में कि प्लेग पूरी पॉपुलेशन में फैला, जितने लोगों को मारना था उसने मार दिया। उसके बाद जब लगभग पूरी पॉपुलेशन इन्फेक्ट हो चुकी थी तो धीरे धीरे वो बीमारी ऑटोमेटिकली कम हो गई, क्योंकि अब लोग ही नहीं बचे जिनके खिलाफ, जिनको वो वायरस या बैक्टीरिया इन्फेक्ट कर सके। ये ग्राफिक बहुत अच्छे से दिखाता है कि herd immunity कैसे काम करती है। ब्लू में जो भी लोग नजर आ रहे हैं ये हेल्दी हैं, इनमें इम्यूनिटी डेवलप नहीं है। धीरे धीरे लोग इन्फेक्ट होना शुरू होते हैं तो ये रेड कलर में यहां पर दिखाई दे रहे हैं। फिर वो रेड वाले जो लोग हैं वो ठीक होंगे और जैसे जैसे वो ठीक होते हैं तो ये येलो कलर में आपको यहां नजर आएंगे, इनकी संख्या बढ़ती जाती है। तो एक समय ऐसा आएगा जब आबादी में ज्यादातर लोग इन्फेक्ट होकर ठीक हो चुके हैं तो वायरस के पास इन्फेक्ट करने के लिए लोग नहीं बचेंगे, तो वो वायरस का स्प्रेड ऑटोमेटिकली रुक जाएगा। अब herd immunity को अचीव कैसे किया जा सकता है? देखो, पहले तो ये नेचुरली हो जाती थी, कई सालों तक धीरे धीरे इन्फेक्शन स्प्रेड होता था और फिर 8-10 साल बाद herd immunity आ जाती थी, कई बार 20 साल भी लग जाते थे। लेकिन अब आज के जमाने में हम herd immunity अचीव करते हैं वैक्सीनेशन के द्वारा। जैसे कि पोलियो इसका एक उदाहरण है। अगर देश में 90% बच्चे पोलियो की वैक्सीन ले लेते हैं तो पोलियो बाकी के 10% बच्चों में भी नहीं फैलेगा, उसके फैलने की संभावना बहुत कम रहती है। इसीलिए वैक्सीनेशन एक बार अगर देश में 70-80% हिट कर जाता है तो वो बीमारी नगण्य हो जाती है। किसी भी बीमारी के बारे में आप देख लो, चाहे स्मॉल पॉक्स हो चाहे पोलियो हो। herd immunity को अचीव करने का दूसरा तरीका क्या है कि बीमारी को नेचुरली फैलने दो। अगर वैक्सीन नहीं है तो नॉर्मली वो फैलती रहेगी, सबको इन्फेक्ट कर देगी। एक समय ऐसा आएगा जब 70% पॉपुलेशन उसके द्वारा इन्फेक्ट हो चुकी है तो herd immunity डेवलप हो जाएगी। लेकिन इसमें रिस्क क्या है कई लोग मारे जाएंगे। जैसे कि कोरोना वायरस की mortality rate five to seven percent के बीच में है अलग अलग जगहों पर, अलग अलग देशों में। तो जस्ट इमेजिन कि अगर किसी देश में 50 लाख या 1 करोड़ लोग इफेक्ट इन्फेक्ट हो जाते हैं तो क्या 7 लाख लोगों की मौत एक मॉडर्न सोसाइटी एक्सेप्ट कर सकती है? बिल्कुल नहीं। मार्च महीने में herd immunity बहुत चर्चा में थी क्योंकि कई देश इस herd immunity के कॉन्सेप्ट को फॉलो करना चाहते थे कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए। बहुत फेमसली ब्रिटेन ने पब्लिकली अनाउंस किया था, बोरिस जॉनसन ने पब्लिकली अनाउंस किया था कि हम herd immunity के पीछे देख रहे हैं कि क्या सिचुएशन है। ये जो चीफ साइंटिफिक एडवाइजर थे इन्होंने भी ये बात कही थी यूके में कि एक बार अगर 4 करोड़ लोगों को कोरोना हो गया ब्रिटेन में, वहां पर आबादी कितनी है लगभग 8 करोड़, तो 4 करोड़ को जैसे ही कोरोना हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली herd immunity अचीव हो जाएगी। लेकिन इन्होंने ये नहीं सोचा कि अगर 5% भी मोर्टेलिटी है तो 20 लाख लोग इसमें मारे जाएंगे इन 4 करोड़ इन्फेक्शंस में से। तो इस तरह की स्टूपिड बातें करी गई थी, लेकिन उसके कुछ ही दिनों बाद बोरिस जॉनसन को खुद को कोरोना हो गया और फिर herd immunity का कभी कोई जिक्र नहीं किया गया। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरह से अनसाइंटिफिक कॉन्सेप्ट है, definitely there is some science to it, लेकिन कुल मिलाकर बात वहीं पर आ जाती है कि हम कितने लोगों की मौत को एक्सेप्ट कर सकते हैं इन अ सिविलाइज्ड सोसाइटी। तो अब कई देश ऐसे थे, ब्रिटेन ही नहीं था अकेला, जो herd immunity की तरफ देख रहे थे कि समय के साथ साथ हम जैसे जैसे कोरोना को मैनेज करते जाएंगे, केसेस बढ़ते जाएंगे तो herd immunity आ जाएगी। जैसे भारत में भी कई साइंटिस्ट ने ये बात कही थी कि एक लेवल आएगा जब भारत में भी herd immunity का स्टेट पहुंच जाएगा और फिर हमें इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन स्पेन की स्टडी के कारण हमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम नजर आई है इस herd immunity कॉन्सेप्ट में, वो ये कि सार्स सी ओ वी टू के खिलाफ जो इंसान के शरीर में अभी इम्यूनिटी डेवलप हो रही है वो बहुत ही छोटे समय के लिए हो रही है, केवल 2 हफ्ते 3 हफ्ते के लिए इम्यूनिटी मिलती है, उसके बाद वो गायब हो रही है। इनफैक्ट इस स्टडी में 14% ऐसे पार्टिसिपेंट थे जिनको पहले जब टेस्ट किया गया तो उनमें एंटीबॉडी पाई गई, इसका मतलब वो कोरोना से एक्सपोज हो चुके थे। लेकिन जब दूसरी बार उनका टेस्ट किया गया कुछ हफ्ते बाद तो फिर वो एंटीबॉडीज के लिए नेगेटिव थे, यानी कि अब वो कोरोना के खिलाफ लड़ने की क्षमता खो चुके थे। अगर उन्हें फिर से संक्रमण होता तो वो सेकेंड टाइम इन्फेक्ट हो जाते। तो कुल मिलाकर सीओवी, सार्स सी ओ वी टू के खिलाफ जो इम्यूनिटी है that is short term, short lived और इनकम्प्लीट। और ये लॉस ऑफ इम्यूनिटी उन लोगों में ज्यादा देखा गया जिन्होंने कभी सिम्टम डेवलप नहीं किए, यानी कि जो एसिम्टोमेटिक थे उनमें शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा लंबे समय तक नहीं देखी गई। अगर सिम्टम आए थे, सीवियर इंफेक्शन था, तो फिर भी एंटीबॉडीज लंबे समय तक देखी जा रही है। तो क्या भविष्य में अब कोई भी देश herd immunity को एक वायबल ऑप्शन की तरह देख सकता है? क्या इस स्ट्रेटेजी को अपनाया जा सकता है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए? डेफिनेटली अपनाया जा सकता है, लेकिन हमें herd immunity अचीव करनी पड़ेगी वैक्सीनेशन के द्वारा, ना कि लोगों को ऑटोमेटिकली इन्फेक्ट करने के द्वारा। और इसमें सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि अभी हमारे पास वैक्सीन नहीं है। ऑल्दो हम होपफुल हैं वैक्सीन डेवलप हो जाएंगी जल्दी, लेकिन मिनिमम अभी 6 महीने लगने वाले हैं, 6 महीने 1 साल से पहले कोई वैक्सीन नहीं आएगी। अब चैलेंज ये है कि जो भी वैक्सीन बनाई जाती है या फिर अप्रूव होती है उसको इस तरह से काम करना होगा कि वो लंबे समय तक इम्यून सिस्टम को ट्रेन कर सके एंटीबॉडीज बनाने के लिए। और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि स्पेन की स्टडी ने हमें बताया है कि अभी इम्यून सिस्टम की जो मेमोरी है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए वो बहुत ही शॉर्ट लिव्ड है। तो मान लो कि अगर वैक्सीन आती है वो केवल छह महीने के लिए मेमोरी डेवलप कर पाती है, तो आप समझिए इसको, आपको हर छह महीने बाद जाकर फिर से बूस्टर डोज लगवाना पड़ेगा। तो आपको अगर कोरोना से सुरक्षित रहना है तो हर छह महीने में जाइए, वैक्सीन का बूस्टर डोज लगवाइए। तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल बर्डन होगा, आम जनता के लिए, सरकारों के लिए भी होगा, क्योंकि अल्टीमेटली वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स में कोरोना वायरस वैक्सीन को शामिल किया जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर शॉर्ट लिव्ड मेमोरी है तो वैक्सीन के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है और अभी इसी रोड ब्लॉक को ओवरकम करने के लिए काम चल रहा है। ये समस्या हम कई सालों से कॉमन कोल्ड यानी कि आम सर्दी खांसी के खिलाफ भी देख रहे हैं। वहां पर भी जो वायरसेस हैं वो हर साल म्यूटेट हो जाते हैं, तो इसीलिए शरीर उनके खिलाफ क्या रिस्पॉन्स देना है वो भूल जाता है। इसीलिए जो वायरसेस के खिलाफ वैक्सीन बनाई जाती हैं, जिनको हम फ्लू शॉट्स कहते हैं, भारत में इतने कॉमन नहीं है, बाकी यूरोप और यूएसए जैसे देशों में जहां ठंड ज्यादा पड़ती है वहां पर फ्लू शॉट्स बहुत ही कॉमन है, तो उनको हर साल लेना पड़ता है, वो एक तरह से बूस्टर डोज हो गई है। तो कॉमन कोल्ड के खिलाफ जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो शायद कोरोना वायरस के खिलाफ भी आएंगी वैक्सीन डेवलपमेंट में। तो आई होप आपको लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.